नवरात्रि के दिनों में देवी माँ का सपने में आना देता है ये खास संकेत। ऐसे समझे इन इशारों को। माँ दुर्गा, लक्ष्मी और अन्य देवियाँ भी देती हैं ये खास संकेत। हमारे जीवन में सपनों के कई मायने माने जाते हैं। इन्हीं सपनों को हमारे भविष्य से भी जोड़कर देखा जाता है। मान्यता है कि सपने एक तरह से जीवन के संकेत होते हैं, जो आने वाले अच्छे दिनों से लेकर भविष्य की विपदाओं तक के बारे में जानकारी देते हैं। सपने में गाय का दिखना हो या कुछ खाते पीते देखना, सांप का दिखना, ऐसी कई तरह की चीज़ें हमें अपने भविष्य को लेकर खास इशारा करती है। लेकिन क्या आप जानते हैं सपने में देवी देवताओं का दिखना भी हमें भविष्य से जुड़े कई तरह के इशारे करता है? मित्रों, सपने कभी यूँ ही नहीं आते, यहाँ तक कि चिकित्सा शास्त्र के अनुसार ये हमारे मन में चल रही बातों का परिणाम होते हैं। वहीं दूसरी ओर स्वप्न शास्त्र की माने तो यह शुभ, अशुभ या जीवन में आने वाले परिवर्तनों के संकेत की ओर इशारा करते हैं। इसी तरह सपने में दिखने वाली चीज़ों का भी अलग-अलग अर्थ होता है। आज हम बात करते हैं सपने में देवी माँ का दर्शन हो, वो भी नवरात्रि के दिनों में, तो किस बात का संकेत होता है और इसका क्या अर्थ माना जाता है। सपने में दिखे देवी दुर्गा। यदि आपको सपने में देवी दुर्गा दिखती है तो इसका दिखना अत्यंत शुभ होता है। स्वप्न शास्त्र की माने तो अगर देवी माँ लाल रंग के वस्त्रों में मुस्कुराती हुई दिखे तो समझ ले कि आपकी लाइफ में कुछ अच्छा होने वाला है। यह किसी भी क्षेत्र में हो सकता है। अविवाहितों की शादी हो सकती है, विवाहितों को संतान सुख मिल सकता है, वहीं बेरोजगारों को रोजगार मिल सकता है। वहीं यदि देवी दुर्गा सिंह पर दिखे और सिंह दहाड़ रहा हो तो ये सपना आने वाली कुछ समस्याओं की ओर इशारा करता है। ऐसे में उपाय के तौर पर हमें देवी दुर्गा की पूजा कर उन्हें प्रसन्न करने की कोशिश करनी चाहिए, जिससे आने वाली परेशानियों का निराकरण हो सके। सपने में दिखे देवी लक्ष्मी। स्वप्न शास्त्र में देवी लक्ष्मी को विशेष स्थान दिया गया है। ऐसे में सपने में माँ लक्ष्मी का दिखना सुख समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। मान्यता के अनुसार किसी को सपने में माँ लक्ष्मी के दर्शन होना धन लाभ का संकेत होता है। यही नहीं, अगर व्यापार करते हैं तो उसमें भी मुनाफा होने के इशारे माने जाते हैं। सपने में दिखे देवी भगवती। स्वप्न शास्त्र के मुताबिक अगर देवी भगवती शेरों पर सवार दिखाई दे तो यह भी एक तरह का शुभ संकेत होता है। इसका अर्थ होता है कि आपके जीवन में चल रहा खराब समय अब खत्म होने वाला है। जल्दी ही समय बदलेगा और आपकी लाइफ में सब बेहतर होगा। वहीं यदि सपने में केवल शेर या बाघ दिखाई दे जो आप पर दहाड़ रहे हो तो इसे शुभ नहीं माना जाता है। ऐसे में दुर्गा चालीसा या दुर्गा सप्तशती का पाठ सर्वोत्तम माना गया है। इसका कारण यह है कि शेर या बाघ माँ दुर्गा के वाहन माने गए हैं। सपने में दिखे देवी पार्वती।
इसके साथ ही सपने में देवी पार्वती का दिखना अत्यंत शुभ होता है। स्वप्न शास्त्र के मुताबिक माँ पर्वत पार्वती के सपने में दर्शन देने का अर्थ है कि आपके किए जा रहे प्रयासों में सफलता मिलने वाली है। शिक्षा या व्यवसाय, जिस भी क्षेत्र में आप कार्यरत हैं, वहां आपको तरक्की मिलने वाली है। सपने में दिखे माँ काली। माँ काली के दर्शन होने का अर्थ न ही शुभ होता है और न ही अशुभ। स्वप्न शास्त्र के मुताबिक अगर आप सपने में काली माँ देखते हैं तो इसका अर्थ होता है कि आपको किसी बात का डर है। कहते हैं कि देवी भगवती के इस रूप का दर्शन होना इस बात का संकेत है कि आप किसी बात को लेकर बेहद परेशान है, जीवन की कोई गुत्थी सुलझ नहीं रही। यही वजह है कि देवी माँ के इस स्वरूप के दर्शन होते हैं। सपने में दिखे काले वस्त्रों में देवी माँ। सपने में देवी माँ को काले वस्त्रों में दिखना शुभ नहीं माना जाता। स्वप्न शास्त्र के अनुसार यदि देवी दुर्गा आपको सफेद या काले रंग के वस्त्रों में दिखे या रोते हुए या फिर दुखी भी दिखाई दे तो यह शुभ संकेत नहीं है। इसका अर्थ होता है कि आपका खराब समय शुरू होने वाला है। ऐसे में बेहतर होगा कि आप देवी का स्मरण करें, शुभ कर्म करें ताकि खराब वक्त से निपटने की हिम्मत मिले। इसके उपाय के तहत आप महिलाओं को पूरा सम्मान दें, बेटियां प्यार करें, साथ ही देवी माँ के मंत्र का हमेशा मन में ही सही उच्चारण करते रहे। इसके अलावा दुर्गा सप्तशती व दुर्गा चालीसा करने से भी आपको कुछ हद तक राहत प्राप्त हो सकती है। दोस्तों, आपको हमारी यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक अवश्य करें। आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली रोचक जानकारी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।